जिन्हों ने अंतर राष्टे स्थर पर दुनिया में पूरा अपनी पृत्वा का जो पर्चे दिया और इस देश की आम जन्मानस का दिल जीतने का काम किया आदरनी है हमारी बेटी विनेश फोगाट शिरी बजरंग पूरिया दोनों ने ऑलिम्पिक में जिस तरह से अपनी पृत्वा का प्रदर्शन किया पहले बजरंग जी ने और अब सलाल के जो अभी फ्रांस में हुए जिस तरह से विनेश मारी बेटी ने दुनिया की जो सबसे बड़ी पहलवान को चित करने का काम किया उसने पूरे हिंदुस्तान की जन्ता का दिल जीतने का काम किया और हम सभी हर्याना वाक्षियों को तो बहुत बड़ा गौरव है कि हमारे हर्याना से ऐसी हमारी बेटी में जर्म लिया हमारी पृत्वा वान जो हमारी देश की जो खेल के इस तरह पे जो उच्छा बढ़ाने का काम किया आज वो हमारी पार्टी में शामिल हो रही है अभी वो खेल के खाड़े में थी और राजनीती के खाड़े में बतर रही है मैं उनका अर्याना प्रदेश कांग्रेस कमट्टी की तरफ से हार दिक स्वागत करता हूं अभिनन्न करता हूं खुश जनेवाद अज्यक्ष जी मैं माननिय केशी वेनू गोपाल जी हमारे महाश सच्छिव संगठन से आगरह करूंगा कि एइड़ी सी की तरफ से वह दोशप्त कहा हूं अजनिनेवाद, तड़ दिदी चे वाली टीज़ दीजूँ भी टीजूज हैंनुक तो अगनेशनल शौछायों, पृआज मेरी जे भी सहते हुआ टो जूआ कि जिन पोगाती जी आड़ागी सिर्क्टापूनियाजी जिने फेन्थ एंदेने दो निए नगूनियाजी जी जी केलिशी पामली प्रफिल्यूस्ट जी ले इस में में फोल्ज जी जीडी। in front of the house of a relative of a वाप्प्वामिया. Can you imagine that? When a girl child was nine years old, her own father shot dead by, nearby the family premises. But her conscious mind brought her here. Her braveness brought her here. Her courage brought her here. Become a three-time Olympian, having completed in three different weight classes, 48 kg in 2015, 53 kg in 2020, and 50 kg in 2024. In 2024, she became the first Indian woman wrestler to have reached the final National Olympic Games. However, you know, most disappointed news, India heard that point at the time she had been disqualified. In the same game, she had also become the first international wrestler to defeat the then-reigning Olympic champion, Usu Saki. After the disqualification, she announced the retirement. one of the very sad news again, after her father's death, murder. Second sad news, faced by Vineshji, that is not only for Vineshji, for entire country, the retirement from Olympic field. You know her journey, completely her journey, you know that. The woman there, she led along with Bajran Pooniaji and other Ruslis. They took up their cases of self-respective. Z-news.